नमस्कार स्वागत है आपका अभी दो चर्णों के चुनाव खत्म भी नहीं होए थे उत्रप्रदेश में कि अखिलेश यादव अलग-अलग जगा जाकर इस बात को बता रहे थे कि कैसे पहले दो चर्णों ने ही ये तै कर दिया है कि गर्मी निकल चुकी है वो इस बात का जिकर कि इस बात को कहते हुए कर रहे थे वो मैं आपको बता देता हूँ तीसरे चर्ण में जो साफ तौर पर तीसरे चर्ण से पहले अखिलेश यादव ने ये साफ कर दिया कि बुंदेल खंड के लोगों ने एक तरीके से एक आखरी मोहर इस पूरी की पूरी बात पर लगाएंगे कि कैसे बीजेपी अब यहां से आगे नहीं बढ़ रही है सरकार बनाने को लेकर क्योंकि तीसरे चरण का जो चुनाव होगा जो बुंदेल खंड के लोग तै करेंगे वो उन्हें ठंडा कर देंगे ये साफ तौर पर उन्होंने कहा है वो अलग-अलग जगा जो चुनावी जनसभाएं कर रहे थे चुनावी रहलियां कर रहे थे उसमें मोधा एक जगा पड़ती है महोबा निशित तौर पर वहाँ पर है हमीरपूर है इसके अलावा जहांसी है यहां सारी जगा जाकर उन्होंने बार-बार इस बात का जिक्र किया कि बुंदेल खंड जो है वो ठंडा कर देगा सारी की सारी चीज़ों को पर भी यहां शिमला बनाने की जो कुवत है वो रखता हूं और इसके बाद बहुत सारी चीज़े सामने निकल कर आई अखिलेश यादव ने बयान दिया जहन चौधरी ने बयान दिया और गर्मी चर्बी इन सारे के सारे शब्दों का प्रियोग किया गया लेकिन अब इसके आगे जब वो बढ़े यहां पर तो उन्होंने ये साफ तोर पर बताया कि कैसे जो है वो न सिर्फ इन से आगे बढ़ते वे उनकी सरकार आईगी तो न सिर्फ कानून व्यवस्था को बहतर करेंगे जिस पर वो लगा तार चुनावी प्रचार के दौरान सवाल उठाते रहें बीजेपी की की बीजेपी दावा करती है कि सब बहतर हो चुका है सब सुरक्षित हो चुका है लेकिन ऐसा नहीं है और इन सारी चीजों के बीच उन्होंने का कि उनकी सरकार आएगी तो वो चाहे वो डायल हन्रेट सुविदा हो इसको भी एक बार फिर से बहतर करेंगे और सुरक्षित बनाएंगे उत्तर प्रदेश को और इसके बाद जाते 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 जनगरना का जिक्र किया जो उनके चुनावी प्रचार का एक मुख्य एजिंडा रहा है वो चुनावी प्रचार के दौरान या उससे पहले भी जाते जनगरना पर बीजेपी को घेरते रहें वो साफ तोर पर ये कहते हैं कि बीजेपी कभी भी जाते जनगरना नहीं कराएगी और वो ये भी कहते हैं कि इन सारे के सारे चीज़ों के बाद चुनावों के नतीजों के बाद बीजेपी ने जो नौकरियों पर आरक्षन में भिधभाव किया है वो इसे खत्म करेंगे और इसका जो एक मुख्य जरीया होगा वो यही होगा कि जातिकत जनगरना करा कर ये ताय किया जा सके कि कहा कितनी नौकरियां दी जानी है तो ये प्रमुख 2-3 मिंदूर है इसके अलावा उन्हें किसानों पर भी बात की और काले कानून को लेकर भी जो 3 काले कानून थे उसको लेकर के भी उन्हें सरकार को घेरा लेकिन कुल मिला करके जो 2-3 एहम बाते रही उनके चुनावी प्रचार की इन 3-4 जगों में उसमें निश्रत तौर पर एक गर्मी निकाल देने वाला बयान है उसको लेकर बहुत ज्यादा फोकस रहा उनका दूसरी बात जैसा मैंने było कानून विवस्था पर उनका बहुत ज्यादा फोकस रहा और जातिकर्च जन्गर्ना को लेकर इता हुआ था झाल